हैलो फ्रेंड्स, आज हम फुदेने का पाउडर घर पे बनाने जा रहे हैं, यह सरीर के लिए बहुत स्वास्थ प्रद है, खास करके हमारे डाइजेस्टियो सिस्टम को यह बहुत अच्छे से रखता है, इससे जिसमें भी आप डाले उसका स्वास्थ दुगुना हो जाता है इसे आप पानी पूरी, चार्ट का मसाला, छास का मसाला और नजाने नास्ते के कितने ही सुखे मसाले में इसे आप एड़ कर सकते हैं और स्वात को बढ़ा सकते हैं, आईए हम इसे बनाते हैं हमने यह दो जूड़ी जीतना खुदी ना ले लिया है, यह जोड़ी इतनी बड़ी है, इससे हम हाथ से चूट लेंगे, इससे चूट लेंगे, इससे हम टप भर के पानी में धोलेंगे, बड़ा टप लेंगे इसे बड़े टप में लेकर हम इसे धोलेंगे इसे डुबा डुबा सर रहेंगे टप ले लिया है इसे इसमी डालते जाएंगे आप फुदीने का ड्राइ पाउडर फागुन महिने के पहले बनाईए हमने इस तरह से सारा फुदीना निकल लिया और इसी चलनी में हम इसे दो घंटे रहने देंगे आप देख सकते हैं इसमें कितना कच्रा रहता है इसका पानी कम्प्लीट ट्रेन आउट होने देंगे इसे दो तीन घंटे हो गए इसका सारा पानी निकल गया है इसे हम एक कॉटन के कपड़े पे सुखाएंगे इसे दूसरे प्लेट फॉम पर सुखाएंगे इसे आप गूप में बिल्कुल मत सुखाएंगे इसका कलर अलग हो जाएगा इस तरह से इसे चारो तरफ फैलाते हुए हम सुखाएंगे और इसे प्लास्टिक की थैली के उपर भी मत सुखाएंगे इसे कॉटन के कपड़े पे ही सुखाएंगे और घर के अंदर सुखाएंगे इसे इसे इसी तरह हम रखेंगे जब तक कि आप पूरा सुख नहीं जाएगा पूरा फुदीना दो दीन में सुख गया है देखेंगे एकदम चूरा हो रहा है हमने छोटा मिक्सी जार ले लिया है इसमें हम सारे पूरीना डाल देंगे इसे हम धक्कन लगा देंगे इसे खोल लेंगे और यह जो बाकी का है सुखा हुआ पूरीना उसे भी हम इसमें डाल देंगे इसे फीर से घटर लगा के पूरीना हमने इसे एकदम बारिक पीछ लिया है देखें कितना बारिक है इसका इतना बारिक ही पावडर आप बनाईए इसे हम एक बावल में निकाल लेते हैं यह पावडर बहुत कॉंसेंट्रेट बना हुआ है आप इसे चाट के मसाला बनाने में भी यूश कर सकते हैं चास के मसाला बनाने में भी यूश कर सकते हैं बहुत सारे सूखे नास्ते में इसका उप्योग कर सकते हैं और यह घर का बना हुआ एकदम साफ सुत्रा और कॉंसेंट्रेट फुदेने का पाउडर है इस तरह मेरा यह फुदेने का पाउडर बनाना आपको अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें मैं सुधास कीचन से सुधास शाह बोल रही जो आपने लाइक